हाई दोस्तों नमस्कार मेरे नाम है अवेकुमा भारती फ्रम नॉलेज कोलेज दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं Canon EOS 3000 का Wi-Fi connection और उसके settings के बारे में आप कैसे इसको connect करेंगे अपने smartphone में तो वो हम आपको बताएंगे चली शुरू करते हैं पहले आपको क्या करना पड़ेगा पहले अपने smartphone में आपको एक apps इंस्टाल करना पड़ेगा अपस का नाम है Canon Camera Connect तो हमारे देखिए Canon Camera Connect ये apps हमारे अल्रेडी इंस्टाल किया हुआ है तो ये इंस्टाल करके बहुत ही छोटा फाले 10.5 MB का फाइल है फिर उसके बाद आपको camera के settings में आना परेगा पहले इसको देखिए हम off है इसको on कर देते है on करके menu प्रेस कीजिएगा आपको menu प्रेस करना है मेनू प्रेस करके आपको option में आना है देखिए settings का option में आएंगे सेटिंस का option में आएंगे देखिए wifi ये enable है फिर wifi function में आईएगा mobile easy connection ओके ये जो password है ये password आपको wifi में डालना परेगा तो आपको wifi में डालने के लिए ये आपको ये प्रेस कीजिए wifi on कीजिए करके देख सकते हैं यहां आपका US3000D आ गया जो password उधर दिया हुआ है वही password आपको इधर पूट करना परेगा वह password पूट करना परेगा इसको कनेक्ट किये जैसे कनेक्ट होगा देखिए इसको बैक कीजिए आप आपस में आईए आपस में आते ही देखिए इधर एक option आएगा देखिए उसको क्लिक कीजिएगा क्लिक करते ही आपको क्यामरा में एक option है इसको ok कर दीजिएगा ok किये करते ही यह देख सकते हैं दो option आगे images on camera remote live shooting तो images जो image क्यामरा में है उस सब आपके पास आजाएगा इस सब images आजाएगा देख सकते हैं इसको आप डाउनलोड भी एक एक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं प्लस आप remote live shooting तो remote live shooting क्या है तो यह क्या करेगा देखिए कि यह क्लिक होगे तो आप देख सकते हैं यह मेरा जो हम लिये हैं इधर आपका फोटो आगया तो यह आप इसमें remotely access कर सकते हैं आप जब टांसफर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जो पिक्स है आपका अल्रेडी स्मार्टफोन में भी आ जाएगा तो यह पुरा option है हम देखिए अपने इस option से किये हैं बहुत easy option है तो आशा करता हूं आपको यह connection आपको समझ में आ गया होगा तो मेरा इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए और हमारे इस channel को subscribe कीजिए thank you thank you for watching us